जय हिंद दोस्तों, मैं जितेंद्र आपके अपने YouTube channel JIT MTech में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जैसा कि थंबनेल में आप लोग देख के आए होंगे कि आज हमारी टॉपिक जो है वो Work Power और Energy है, मतलब कार्य शक्ति और ऊर्जा। जैसा कि हम जनरल साइंस की टॉपिक कर रहे हैं और पिछली टॉपिक हमारी थी फ्रिक्शन, ठीक। तो बेसिकली ये लेक्चर हमारा जो चल रहा है ALP and assistant loco pilot जिसको बोलते हैं, सॉरी, और technician के लिए चल रहा है। तो उसी क्रम में हम जनरल साइंस Physics पढ़ा रहे हैं और कार्य शक्ति और ऊर्जा बहुत अच्छे से हो रहा है। फ्लो चार्ट में हम पढ़ा रहे हैं, फ्लो चार्ट में पीडीएफ भी दे ही रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं जो पीडीएफ बन जा रही देते जा रहे हैं और जो नहीं बनी है वो आगे प्रोवाइड हो जाएगी। तो आज हम चलते हैं अपने Work Power और Energy को और एक नए जोश के साथ हम शुरू करते हैं और बहुत अच्छे से समझ में आएगा। आप लोग बस हमको ध्यान से सुनिए और देखिए कि कैसे समझ में आता है। तो कार्य, Work जिसको इंग्लिश बोलते हैं, तो कार्य क्या होता है सबसे पहले ये जान लो, इंट्रो इसको, इसका क्या होता है कि कार्य क्या होता है। कार्य एक तरह से जो क्रिया होती है वही करने के क्रिया होती है, उसको संपन्न जो करता है, उसका संपादन जो होता है। कोई भी क्रिया हो, जैसे नहाना, पढ़ना, सोना, रोना, गाना, ये सब कार्य के अंतर्गत आता है। कार्य ये एक तरह की क्रियाएं हैं, मतलब वर्ब हैं। आप लोग इंग्लिश में पढ़े होंगे वर्ब, नहाना, खाना, रोना, धोना, चढ़ना, उतरना, बैठना, सोना, गाना, ये सब क्या है? क्रिया है। क्रिया का संपादन ही जो करता है वो क्या होता है? कार्य। किसी भी क्रिया को संपादन जो होता है, जिसके थ्रू होता है, वो क्या होता है? कार्य। ठीक, ये तो हुई नॉर्मल सी बात, इसका इंट्रो। लेकिन Physics में जो इसकी साइंटिफिक डिफिनीशन है, बल लगाकर, जो कार्य की डिफिनीशन है वो होता है बल लगाकर बल की दिशा में विस्थापन। हम किसी बॉडी पे फोर्स अप्लाई कर रहे हैं, किसी बॉडी पे क्या कर रहे हैं? फोर्स अप्लाई कर रहे हैं, और फोर्स कर रहे हैं जब अप्लाई, ये एफ है फोर्स जिसको बोलते हैं, फोर्स अप्लाई कर रहे हैं, और फोर्स जब अप्लाई हमने किया तो ये बॉडी यहाँ थी और यहाँ से डिस्प्लेस होके कहाँ पहुँचाई? यहाँ। ठीक, तो ये डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ? डी। ठीक, मतलब इसका विस्थापन कितना हुआ? डी। ठीक, तो जब किसी बॉडी में हम फोर्स लगाते हैं और वो विस्थापित हो जाती है और इन्हीं के गुणनफल का जो बल होता है और जितना डिस्प्लेसमेंट हुआ उनका मल्टीप्लाई कर दिया जाता है, तो वो आता है क्या? कार्य। ठीक, तो बल लगाकर बल की दिशा में जो विस्थापन होता है वो हमको कहता है, वो कहते हैं कार्य। ठीक, तो यहाँ देखो बॉडी ये पड़ी है और इसमें हमने फोर्स लगाया और फोर्स लगा के यहाँ डिस्प्लेस कर दिया। कभी-कभी क्या होता है, फोर्स हम क्या कहते हैं, ऐसे ना लगाकर, ये बॉडी है, कोई भी बॉडी है, हम दिखा दे रहे हैं, ये बॉडी है, हमने क्या किया, कुछ नहीं किया, यहाँ एक रस्सी बांधी, पिन लगाया, कुछ लगा के ये बॉडी को हमने खींच लिया, ठीक, और आके यहाँ ये पड़ी है, ठीक। तो कहते हैं कि हमने ऐसे खींचा ना, हमने क्या क्या किया कि ऐसे भी खींच सकते हैं। हमने ये खींचा तो ये फार्मूला एफ इंटू डी आया, ठीक, सिंपल सी बात है, कोई से हमको बस रट लेना है, ठीक, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। इसमें क्या हुआ कि बॉडी को हम यहाँ ऐसे खींच रहे थे, इस वाले में क्या हुआ, एक दूसरी स्थिति लिखी है कि बॉडी को हमने हल्का ऊंचाई देके, ये भाई हाइट में हम खड़े होकर खींच रहे हैं, किसी बॉडी को ऐसे खींच रहे हैं, ये ऐसे ना खींचकर हल्का से ऐसे करके ऐसे खींच रहे हैं कि एंगल पे जब खींच रहे हैं तब इसका फार्मूला था F into D cos theta, ठीक। ये आप फार्मूला बस ध्यान से रट लीजिए, बस इसमें बहुत ज़्यादा रॉकेट साइंस कुछ नहीं है। तो आगे आते हैं, जब कार्य होता है वो पॉजिटिव हो सकता है, अगर बल की दिशा में हो रहा है विस्थापन तो पॉजिटिव, उल्टा हो रहा है निगेटिव। जहाँ कार्य हम देते हैं वहाँ निगेटिव है, जहाँ मिलता है वहाँ पॉजिटिव है, ऐसा होता है कार्य। तो कार्य ज़्यादा डीपली ना जाए, कार्य निगेटिव भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है और शून्य भी हो सकता है। शून्य कैसे होगा वो आप देखेंगे। तो ये एक अदिश राशि है, इसमें दिशा उशा की जरूरत नहीं होती। आपने कार्य किया, वो किसी भी डायरेक्शन में किया, आपने कार्य किया, उसका एक वैल्यू होगा, उस वैल्यू का एक मैग्नीट्यूड होगा। तो आप ये समझ लीजिए कार्य एक अदिश राशि है, ठीक। तो इसकी यूनिट हम जान लेते हैं। एफ मतलब फोर्स, डी मतलब डिस्प्लेसमेंट मतलब दूरी। तो फोर्स का होता है बल का न्यूटन और दूरी का मीटर। आप लोग अगर पीछे क्लास किए होंगे तो वहां से सब क्लियर है। न्यूटन मीटर, न्यूटन का हम केजी, केजी मीटर पर सेकेंड लिख सकते हैं। ये एम इंटू जी होता है और मीटर स्क्वायर, एक मीटर यहाँ जुड़ गया है तो इसको KG metre square second inverse ऐसे भी यूनिट लिखते हैं। और इसको जूल साहब एक साइंटिस्ट थे तो उन्हीं के सम्मान में इसको इसका नाम क्या पड़ गया था, जूल्स। जूल बहुत बड़े साइंटिस्ट फिजिक्स थे और उन्हीं के सम्मान में इसका यूनिट पड़ गया। क्या कार्य का यूनिट जूल, कार्य और ऊर्जा का दोनों का यूनिट जूल होता है, ठीक। इसको सीजीएस में एक अर्घ साहब थे, तो सीजीएस में gram semi square second, sorry second inverse यहाँ है, sorry second power minus two है और इसको अर्ग बोल देते हैं। और एक जूल बराबर अगर इसको कन्वर्ट करेंगे हम बेसिक जो unit transformator sorry unit transformation law है उसी तरीके से, तो टेन पावर सेवन अर्ग आएगा। और इसकी विमा होती है M L square T power minus two, बहुत पूछता है, बहुत फेवरेट है, तो याद कर लीजिए, क्योंकि विमा का हमने एक अलग से वीडियो बनाया है, तो आप उस पर देख जाके आराम से पूरी विमाओं को सारे जो डायमेंशंस हैं उनके आप यूनिट्स सॉरी डायमेंशंस देख सकते हैं सभी यूनिट के। तो ये होगा। और नीचे देखिए, ध्यान से समझिए, नीचे देखिए, जिसमें कार्य शून्य हो वो सारे एग्जाम्पल हमने लिखा है। ये एग्जाम्पल किसके लिखे हैं? जिसमें कार्य क्या हो, शून्य, मतलब हो ही ना, काम होता रहता है, लगता है कि काम हो रहा है, लेकिन फिजिक्स के भाषा में वहाँ कार्य नहीं होता, क्योंकि फिजिक्स क्या कहती है, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। आपने बल लगाया और कुछ विस्थापन किया, ठीक, और यहाँ force into displacement cos theta, theta के साथ अगर किया कुछ काम, तो देखते हैं हम कैसे होता है, कैसे शून्य होता है। हम काम करते हैं और शून्य होता है। जैसे पहला उदाहरण है दीवार को धक्का मारना, ठीक, जैसे बोर्ड है, बोर्ड मतलब दीवार ही है, तो हमने क्या किया, इसको धक्का दिया, धक्का दे रहे हैं, दे रहे हैं, दीवार खिसक ही नहीं रही, मतलब उसमें डिस्प्लेसमेंट फोर्स दे रहे हैं, बल दे रहे हैं, बल हम दे रहे हैं, लेकिन डिस्प्लेसमेंट मतलब विस्थापन ही नहीं हो रहा है। तो कोई इंसान कहा कि भैया, किसी महाराजा ने किसी अपने सैनिक को आदेश दिया कि ये हम एक घंटे बाद आएंगे, आप दीवार इसको धक्का देकर थोड़ा दूर खिसका लीजिए। अब वो चला गया राजा आदेश आदेश देके, और इधर सैनिक धक्का मारता रहा, दीवार ना खिसकी। फिर आया, देखा, अब वो काम लगातार ऐसा लग रहा है कर रहा है, एनर्जी उसकी लॉस हो रही है, लेकिन हम देखते हैं कि वहाँ वो आता राजा कहता है कि अभी कोई काम नहीं है, एक इंच भी नहीं खिसकाया आपने, मतलब काम ही नहीं किया। तो फिजिक्स भाषा में जब तक डिस्प्लेसमेंट नहीं होगा तब तक कार्य नहीं होगा। ऐसे यहाँ भार लेके खड़ा रहना, कोई बोझा है, भार है, उसको हम क्या कहें, ज़मीन से उठाएं और सर पे लेके खड़े हैं, खड़े हैं, खड़े हैं तो हमारी एनर्जी लॉस हो रही है, हमको थकान लग रही है, लेकिन कोई कहेगा कार्य, जैसे कि कुछ काम, कोई काम दे दिया कोई कि ये ले खड़े रहो लेके, हाँ, जैसे <laughs> महिलाएं होती हैं अपने बेबी को दे दिए हस्बैंड के, लो खड़े लेके खड़े रहो और अपना पार्टी एंजॉय कर रहे हैं। अब वो इंसान लेके खड़ा है बेबी को, फिर आके कहें लो यार थक गए, तो महिला कहती हैं क्या आपने कोई काम किया नहीं, बता रहे हैं थक गए। और बात फिजिक्स की बात सही है कि उसने कोई काम नहीं किया, केवल लेके खड़ा है, खड़ा है तो डिस्प्लेसमेंट हुआ ही नहीं, जब डिस्प्लेसमेंट नहीं हुआ तो कार्य, तो कोई भार लेके आप खड़े हैं उसमें कोई काम नहीं होता, ठीक। और बोझा लेकर चलना एक है, देखो बोझा लेकर चलना मतलब जैसे प्लेटफॉर्म पे जाते हैं कूली होता है, सब एग्जाम्पल यही बताते हैं कूली वाला, उसने क्या किया, बोझा उठाया। अब आप फिजिक्स के टीचर हैं, आपने फिजिक्स पढ़ा है, और वो बोझा लेके चल रहा है, तो उसमें जो थीटा है, बोझा उठाया और लेके चल रहा है, उसके बीच में क्या हुआ, नब्बे डिग्री का कितना है, केवल उठाया बस बोझा, और ये थीटा नब्बे, और कास थीटा के मान, कास नब्बे का मान क्या होता है, जीरो, ठीक। तो ये जीरो हो गया तो पूरा काम जीरो हो गया। तो बोझा लेकर जब चलता है कोई इंसान क्षैतिज डायरेक्शन में, तो उसमें जो भार क्रिया रेखा है, मतलब बल लग रहा है वो नीचे को लग रहा है, बल नीचे मतलब भार नीचे काम कर रहा है, बोझा ऐसे लेके जा रहा है, नब्बे डिग्री का कोण बन रहा है। और फिर आप उस कूली से कहते हैं कि भैया उतारो, और हम फिजिक्स कैलकुलेशन लगा रहे हैं कि यहाँ आपने कार्य जीरो किया, हम किस बात के पैसे दें। तो फिर जान लीजिए चार कूली इकट्ठा होके आपको, समझ रहे हैं ना, तो ऐसा काम मत करिए, वहाँ फिजिक्स नहीं लगती। उन्होंने एनर्जी अपनी लॉस किया, लेकिन कार्य जो हुआ वो जीरो माना गया फिजिक्स के हिसाब से, ठीक। तो ये भी सीढ़ी पे चढ़ना उतरना, ठीक, कोई सीढ़ी है, आप चढ़ रहे हैं उतर रहे हैं, अब भाई डिस्प्लेसमेंट यहाँ क्षैतिज डायरेक्शन में कुछ हो ही नहीं रहा है, तो सीधी सी बात है डी जीरो है, तो कार्य शून्य। समझ में आई ना बात, ध्यान से समझ में आई, कार्य समझ में आ गया, इसकी यूनिट समझ में आ गई, ठीक। और इसमें कुछ नहीं रहा, कार्य जीरो और पॉजिटिव निगेटिव और शून्य भी हो सकता है, इसकी यूनिट समझ में आ गई, इसकी डिफिनीशन थोड़ा सा इंट्रो था, बहुत ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है साइंस में, बहुत आसान है, ठीक है। तो इसीलिए ज़्यादा आपको बेसिक साइंस में जो आएगा वो हम आपका बेसिक एकदम मजबूत कर दे कर दे रहे हैं, आप बस देखते रहिए। चलिए आगे चलते हैं। अब ये क्या है, एनर्जी। क्या है एनर्जी। कार्य के बाद हम किस पे आते हैं, एनर्जी, ऊर्जा, ठीक, ऊर्जा। तो ऊर्जा, बिना ऊर्जा को, ऊर्जा के हम कोई काम नहीं कर सकते। हमारे पास ऊर्जा है तो काम कर सकते हैं। तो उसी से इसकी डिफिनीशन भी बनी, ध्यान से देखिए, एकदम कहानी वैसे ही है। कार्य करने की क्षमता, ऊर्जा कैसे पता चलती है कि हमारे पास ताकत है? अगर हम कोई एक्टिविटी करते हैं तब लगता है कि ऊर्जा हमारे पास है। जैसे कोई जमीन पे पत्थर रखा है तो क्या उसमें ऊर्जा है? कैसे पता चलेगा है कि नहीं है? ठीक जी नहीं है, जमीन पर रखा है तो नहीं है। अब वही पत्थर उठा के हम छत पे रख दें, क्या उसमें ऊर्जा है? हाँ है। कैसे है? जब हम जमीन से उठा के छत पे ले जा रहे हैं तो उसमें एनर्जी स्टोर हो रही थी, ठीक। जब पत्थर को हम जमीन से उठा के छत पे ले जा रहे थे तो उसमें एनर्जी स्टोर हो रही थी, हम काम कर रहे थे, छत पे ले जा रहे थे, एनर्जी स्टोर हुई, काम किए कि नहीं किए वो अलग बात है। अब पता चलेगा उसमें ऊर्जा है कि नहीं है, वो कैसे पता चलेगा? अगर हम छत से उस पत्थर को धीरे से किनारे लाए ले जाके हल्का सा बस सहारा दे, धक्का दे दें और नीचे आके कोई खड़ा रहे उस खपड़ोई पे गिर जाए, देखना कितना तेज चोट, कौन सा काम कर गई, कौन सी एक्टिविटी कर दी, सर फोड़ गई, मतलब उस पत्थर में ऊर्जा है। तो ऊर्जा कार्य करने की क्षमता जो होती है हमारे अंदर या किसी मोटर मशीन किसी बॉडी के अंदर जो कार्य करने की क्षमता होती है वो ऊर्जा होती है। Ability to do work, ability to do work English में बोलते हैं, ठीक। इसका भी मात्रक जो कार्य है, कार्य ही है एक तरह से, एनर्जी कार्य से ही बना है, तो इसका भी मात्रक जूल ही होता है और इसका सीजीएस मात्रक अर्ग ही होता है। यह भी अदिश राशि है, ऊर्जा में किसी तरह की डायरेक्शन की जरूरत नहीं पड़ती। अभी पता चल जाएगा कैसे, इसके एग्जाम्पल से पता चल जाएगा। जैसे ढेर सारी यहाँ ऊर्जाएं हमने लिखा है और इन सारे ऊर्जा को हम क्या कर रहे हैं, बताने जा रहे हैं एक एक करके। जैसे विद्युत ऊर्जा, इलेक्ट्रिक एनर्जी, करंट जिसको बोलते हैं। तो जैसे बिजली जल रही है, अब किस डायरेक्शन में करंट है नहीं है, एसी है डीसी है नहीं, मतलब उसमें डायरेक्शन की ज़रूरत नहीं होती। विद्युत ऊर्जा जिससे हमारा बल्ब जलता है, फैन चलता है, मोटर चलती है, जन जनरेटर नहीं मोटर चलती है, और बहुत सारे अब इंस्ट्रूमेंट आते हैं जो विद्युत ऊर्जा की खपत करते हैं, ठीक। बस इंट्रो समझ रहे हैं। और इसका अलग अलग चैप्टर है फिजिक्स में, जो इसमें पढ़ना है वो हम पढ़ा देंगे। उसमें ऊर्जा, हीट एनर्जी, किसी बॉडी को गर्म कर रहे हैं, जैसे बर्फ़ है उसको गर्म किए और गर्म किए, उष्मा बना, स्टीम बना, वो उसकी अलग टॉपिक है। तो उसमें ऊर्जा वहीं होती है जहाँ हमको हीट लगती है। हीट मतलब टेम्परेचर डिफरेंस जहाँ होता है वही हीट एनर्जी होती है। प्रकाश ऊर्जा, प्रकाश ऊर्जा, प्रकाश ऊर्जा एक तरह का हमको चीज़ें दिखाता है। जैसे हम बोर्ड पे देख पा रहे हैं, हमारी ट्यूबलाइट जल रही है, लाइट जल रही है या सनलाइट आ रही है, वो वो ऊर्जा क्या है, एक तरह का प्रकाश ऊर्जा है, ठीक। ध्वनि ऊर्जा, जैसे हम चिल्ला रहे हैं, बोल रहे हैं, हमारी एनर्जी, कोई एनर्जी किसी एनर्जी में कन्वर्ट हो रही है, ध्वनि ऊर्जा। कभी कभी डीजे बजता है, ध्यान दीजिएगा आप लोग, जब डीजे बजता है किसी गली मोहल्ले में, खुल बंद उसमें बजता है मोहल्ले में, तो पूरा आप फील करते हैं कि पूरी बॉडी हमारी वाइब्रेट हो रही है, इतना तेज बजता है, मतलब उसमें ऊर्जा एनर्जी है। ऐसा फील होता है कि घर जो है अगल बगल मकान जो है वो क्या कर रहे हैं, वाइब्रेट कर रहे हैं। तो ध्वनि में ताकत बहुत होती है, ध्वनि ऊर्जा, ठीक। तो वो होती है ध्वनि ऊर्जा। सौर ऊर्जा जो हमारे सूर्य भगवान से मिलती है, उस ऊर्जा को हमको सौर ऊर्जा कहते हैं, ठीक। सन एनर्जी जिसको बोलते हैं, ठीक, वो सौर ऊर्जा है जिसको सोलर एनर्जी बोलते हैं, सन एनर्जी या सोलर एनर्जी, ठीक। आजकल सोलर सेल आ रहे हैं, सोलर पैनल आ गए हैं, तो उससे हम पता चलता है कि सौर एनर्जी होती है। नाभिकीय ऊर्जा, नाभिकीय ऊर्जा के बारे में आपने सुना होगा, नाभिकीय संलयन, नाभिकीय विखंडन, जैसे परमाणु बम है, नाभिकीय विखंडन, हिरोशिमा नागासाकी फेंका गया था, तो उसमें क्या हुआ था, उसमें क्या हुआ था, नाभिक जो है वो तोड़े गए थे, नाभिक जुड़े हैं और उनको तोड़ा गया। उस नाभिक की नाभिकीय रिएक्टर बहुत ढेर सारे आते हैं और ये बहुत बहुत ही पावरफुल एनर्जी होती है नाभिकीय ऊर्जा। नाभिकीय संलयन, न्यूक्लियर फिजन, न्यूक्लियर रिएक्शन दो तरह की होती है। जो परमाणु बम होता है वो न्यूक्लियर रिएक्शन पर काम करता है और जो अणु बम होता है नाभिकीय संलयन पर काम करता है। परमाणु बम तो फोड़ा गया, अणु बम फोड़ेंगे तो पूरा विनाशी हो जाएगा। जो हमारा सन है वो नाभिकीय संलयन पे, उसमें एनर्जी कहाँ से, लाइट कहाँ से आ रही, नाभिकीय संलयन, एक एटम टूटता है फिर जुड़ता है, फिर टूटता है फिर जुड़ता है, ऐसे होता है संलयन में। और उसके बाद नाभिकीय ऊर्जा दो बार हमने लिख दिया। और एक रासायनिक ऊर्जा है, केमिकल एनर्जी। जैसे केमिकल एनर्जी आपको उदाहरण दे दें, जैसे दिवाली का समय जब आता है तो हम लोग क्या करते हैं, फुलझड़ियाँ लेते हैं, उसमें आग लगा देते हैं, तो केमिकल जो होता है वो बर्न करता है। तो उसमें क्या हो रहा है, केमिकल एनर्जी। बम है, गोला बारूद, ये सारे उदाहरण किसके हैं, केमिकल एनर्जी। कभी कभी एक केमिकल दूसरे में डाल देते हैं तो रिएक्शन होने लगता है, उसमें एक एनर्जी, जैसे कोका कोला होता है उसमें नमक डाल दो, मतलब कोल्ड ड्रिंक जो होता है उसमें रिएक्शन होने लगता है, बज बजाने लगता है, तो एक तरह क्या है, केमिकल एनर्जी है। ठीक, केमिकल रिएक्शन के कारण उसमें एनर्जी हो रही है, कुछ भी रिएक्शन हो रहा है तो एनर्जी हो उसमें आ, का उसमें भागीदारी है तो एनर्जी हो। अब आते हैं द्रव्यमान ऊर्जा, यांत्रिक ऊर्जा। ठीक, इन्हीं ऊर्जाओं को हमें इस टॉपिक में पढ़ लेना है थोड़ा थोड़ा। ठीक, तो द्रव्यमान ऊर्जा जैसे एक, अब इसके बारे में हम अच्छे से पढ़ाएंगे। आइंस्टीन साहब थे, ई बराबर एम सी स्क्वायर फार्मूला दिए थे। ये द्रव्यमान मतलब किसी भी द्रव्यमान जो बॉडी होती है जिसमें मास हो, हाँ बॉडी होगी तो मास होगा ही, तो उसमें एनर्जी होती है। ठीक, तो उस एनर्जी को द्रव्यमान ऊर्जा कहते हैं। यांत्रिक ऊर्जा, यांत्रिक ऊर्जा जैसे मशीनों में जो किसी भी कोई भी चीज़ है, जब यांत्रिक को ये ऐसे बात कह सकते हैं कि जैसे कोई भी चीज़ एक्टिविटी कर रही, चल रही है, हम देख रहे हैं, ठीक, और यांत्रिकी रूप से कार्य कर रही है, इसको बोलते हैं मैकेनिकल, एक तरह से एनर्जी बोलते हैं। ठीक, तो यांत्रिक ऊर्जा दो तरह की होती है। गतिज ऊर्जा, जैसे कोई मोटर है रन कर रही तो गतिज ऊर्जा, ठीक। स्थितिज ऊर्जा, कोई भी बॉडी स्थिर है, ठीक, लेके बैठी है ताकत, या ढेर सारा पानी इकट्ठा कर दें छत पे, उसके बाद उसको किसी मोटी पाइप से आपके सर पे गिरा है तो उसमें ऊर्जा है, तो वो स्थिति ऊर्जा है, वो स्थिति में है। जैसे मैंने कहा पत्थर ऊपर ले गए तो एनर्जी स्थिति ऊर्जा होती है। तो आइए हम इन लोगों को अलग अलग देखते हैं। द्रव्यमान ऊर्जा समझ लेते हैं, बाकी ऊर्जा अगले वाले हम वीडियो में डाल देंगे, वीडियो लंबा ना हो इसलिए हम यहीं तक रहते हैं। तो द्रव्यमान ऊर्जा जो है, मास ऑफ एनर्जी, कि एनर्जी में मास होता है, ओ सॉरी, मास में एनर्जी होती है, द्रव्यमान में ऊर्जा होता है। ये किसने कहा? बहुत बड़े महान वैज्ञानिक थे आइंस्टीन साहब।
अल्बर्ट आइंस्टीन बोलते हैं उनको। तो उन्होंने एक फार्मूला दिया, ई बराबर एम सी स्क्वायर, एक समीकरण दिया, एक इक्वेशन दिया। इस इक्वेशन से इन्होंने कहा कि एनर्जी जो है इसके इसके मल्टीप्लाई से आ जाती है किसी द्रव्यमान में। ठीक, वो कैसे आती है ये तो हम नहीं बताएंगे, केवल आपको रटाना है, जो आता है एग्जाम में वो जरूरी है। टी बराबर M C square, M E E energy है, एम क्या है, ई एनर्जी है, एम मास है, और सी क्या है ये जरूरी जानना है, ये क्वेश्चन में आ जाता है सी क्या है। तो स्पीड ऑफ लाइट, किसकी स्पीड है, लाइट की स्पीड है। ठीक, three into ten power eight metre per second light की स्पीड होती है, आप लोग सब जानते हैं। ठीक, इसे, इसे, इसे ही थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी या सापेक्षिकता या आपेक्षिकता का सिद्धांत कहा जाता है। ये पॉइंट आप लोग नोट करके रख लीजिए। इसे ही थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी, सापेक्षिकता आपेक्षिकता का सिद्धांत कहा जाता है। और इसी पे हमारी जो नाभिकीय ऊर्जा है, जो परमाणु ऊर्जा है, इसी पे काम करती है। आप लोग एक बात बता दें जाते जाते कि हम एक ग्राम, एक ग्राम मिट्टी को अगर तोड़ पाएं और उसकी एनर्जी को, हीट को कंट्रोल कर पाएं, तो उससे एक ट्रेन एक वर्ष लगातार चल सकती है। सोच लो, इतनी सी मिट्टी में इतना दम होता है, वो इससे होता है। और ये सम-, असंभव सा जैसा है, धीरे धीरे आ रहे हैं। जैसे हमारा परमाणु बम बन गया, अभी न्यूक्लियर एनर्जी की एनर्जी कंट्रोल कर ली जाए, नाभिकीय संलयन की, ऐसा कोई मटेरियल नहीं बना है जो उसकी हीट को, अ, रोक सके और उसको रिएक्शन को कंट्रोल कर सके, नहीं तो हमारा एनर्जी वाला मैटर ही सॉल्व हो जाए। ठीक, तो ये नाभिकीय, अ, ऊर्जा और परमाणु ऊर्जा जो है वो इसी पर काम करती है। ठीक है, केवल उसमें क्या होता है, एक मास होता है और वो क्या होता है, बहुत ढेर सारा एनर्जी देता है। ठीक, इसी के साथ अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, मित्रों को शेयर करिए, हमें मोटिवेट करिए और हम ऐसे ही अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट और सारी टॉपिक ऐसे ही इंजॉय करते हुए ख़त्म कर देंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा। इसी के साथ मैं वीडियो ख़त्म करता हूँ। जय हिंद।